दोस्तों हिंदीटेक टूडरेल में मैं आपके सवागत करता हूँ हूँ राजदीप और आज इस वीडिमें मैं आपको बताने चाहरा हूँ एक टूल के बारे में लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा की पहले आप कोडिं करना की लिए तो इस अगर आप ने सिर्फ टूल से आपको आता हो ग्रिडियंट बनाना तो इसलिए आपको नॉर्मली यू भी बनाना आना चाहिए तो दोस्तों अगर आपने शनल को सब्स्राइब नेगे तो शनल को सब्स्राइब कीजिए और चलिए जिल्दी से स्टार्ट करते हैं तो गाइस मुझे जाना होगा Google.com पर और Google.com पर जाने के बाद मुझे सर्च करना होगा CSS3 Gradient CSS3 Gradient पर सर्च करने के बाद मुझे यहाँ पर option मिलेगा CSS Gradient.io इस पर मुझे क्लिक करना होगा ठीक है तो यहाँ पर मेरे पास यह CSS का जो Gradient वाला पैनल है वो यहाँ पर open हो जाएगा अब आपके पास क्या मिलता है यहाँ पर यह दो Bars मिलते हैं तो इन Bars को आप अब adjust करके इसका जो color है उसको आप adjust कर सकते हो तो मेरे पास यहां दो color है पहला हो गया ब्लूइश टाइप ठीक है दूसरा हो गया तो सबसे पहले आपको क्या करना है आपको linear gradient मनाना है radial तो आप सबसे पहले linear हम बनाएंगे तो linear gradient को मैं select कर लेता हूए तो अभी मैं सकश्वा इतना ही रखता हूँ points को थोड़ा सा बड़ा देता हूं इस तरीके से रखता हूँ और यह कैब आपको क्या करना है इतना करने के बाद आप चाहे हैं यहाँ पर और colors added कर सक आख तो आप यहाँ पर click करके आप पर Karol ले फिर इस다고 सिलेट करें और यहां से कोई भी इंपर उसकोद सकते ठायां और यहांपर आया आई दो इसके जो इसके जो इस प्रेड इसको आप कंट्रोल कर सकते इसका इएम्फिप यहां से सकते के लार है तो में अगर यह वाला कुछ इस टाइप का बूः श सट टू ऑन सakकता हुं उसके बाद यह वाला ला यह को भी Oops mrар sq government कर सकता हूं और यह यह जाता हूं तो यह वीव Si Clayton यहां जाता हूं और आव यहां पर स्मेंट कर सकती है परोध्ligt करके से और को copy to clipboard करता हूँ ठीक है इसको मैंने copy किया है यहां गया मेरे code पर गया और code पर जाने के बाद मेरे जो background है इसकी जगे मुझे इसको paste करना है इसको मैंने save किया यहां गया और यहां जाके मैंने open किया तो आप देखेंगे यह gradient है खूब सूरत सा जो gradient है वो मुझे यहां मिल गया बहुत ही अच्छे colors दिख रहे हैं अब हम इसमें और भी modification जो है वो देखते हैं और modification क्या ह आप यहां पर डाल सकते हैं R, G, B और A को select कर सकते हैं अब मान लो आपका यह pink color है इसको मैंने select किया इसमें आप transparency बढ़ाना चाहते हैं तो इसको इस तरीके से आप transparency जो वो कम कर सकते हैं तो आप देखेंगे यह transparent हो गया area और यह फिर transparency को आप बढ़ा सकते हैं तो जो हमार 30, 21 जो angle आप चाहे वो यहां से आप select कर सकते हैं इस तरीके से आप angle यहां से control कर सकते हैं उसके बाद आपका stop जो है stop का मतलब होता है जो हम यहां से इसको इस तरीके से कर रहे है वो आप यह number डाल के भी कर सकते हैं बट मैं prefer करूंगा कि आप यहीं से करें तो ज्यादा बनाना है तो यहां पर select करके इसको modify कर सकते हैं फिर उसको बनाने के बाद आप यहां क्लिक करके उसको modify कर सकते हैं इस तरह के से अलग-अलग combinations को modify कर सकते हैं उसके बाद आपके पास option आता है radial करके तो radial में भी कोई बहुत जालए difference नहीं रेडियल में भी आप अलग--अल अगर आपको जादा मगजमारी नहीं करना है और आप चाहते कि आपको simply code मिल जाए तो आप इसका use करके अच्छे से colors बना सकते हैं बहुत ही जादा अच्छा टूल है cssgradient.io तो guys इस video के लिए इतना ही और guys अगर अभी तक आपने मेरा personal coaching का program शुरू नहीं किया है तो आप जल्दी से शुरू करिए क्योंकि बहुत कुछ नहीं चीज़ा आपको सीखने को मिलेगी और बहुत कुछ depth में आपको सीखने को मिलेगा तो guys इस video के लिए इतना ही और मैं आप से मिलता हूं next studio में बाबाई